नमस्कार, आप सुन रहे हैं उपन्यास चंद्रकांता, अध्याय तीसरा, भाग पहला। अब तक आपने जाना कि तेज सिंह और पंडित बद्रीनाथ के बीच एक शर्त मुकर्रर हुई है, जिसके अनुसार अगर तेज सिंह बद्रीनाथ और उनके साथियों को बिना कैद किए और बिना सजा दिए उस तिलस्मी किताब को उनसे हासिल कर लेते हैं या ढूंढ लेते हैं तो पंडित बद्रीनाथ और उनके साथी हमेशा के लिए तेज सिंह और वीरेंद्र सिंह के गुलाम हो जाएँगे। लेकिन कुंवर वीरेंद्र सिंह और फतेह सिंह सैर करते हुए एक लड़की को देखते हैं जिसके हाथों में वो तिलस्मी किताब है और रूप से, रंग से वो लड़की एक राजकुमारी लगती है। तो क्या ये लड़की कौन है? क्यों इसके हाथ में किताब है? जानने के लिए सुने उपन्यास के इस भाग को मेरे साथ, यानी आपकी अपनी नीति के साथ। वह नाजुक औरत जिसके हाथ में किताब है और जो सब औरतों के आगे आगे आ रही है, कौन और कहाँ की रहने वाली है, जब तक ये ना मालूम हो जाए तब तक हम उसको वन कन्या के नाम से लिखेंगे। धीरे धीरे चलकर वन कन्या जब उन पेड़ों के पास पहुँची जिधर आड़ में कुंवर वीरेंद्र सिंह और फतेह सिंह छिपे खड़े थे तो ठहर गई और पीछे फिर को देखा। इसके साथ एक और जवान नाजुक तथा चंचल औरत अपने हाथ में एक तस्वीर लिए हुए चल रही थी, जो वन कन्या को अपनी तरफ़ देखते देखे आगे बढ़ाई। वन कन्या ने अपनी किताब उसके हाथ में दे दी और तस्वीर उससे ले ली। तस्वीर की तरफ़ देख लंबी सांस ली, साथ ही आँखें डबडबा आई, बल्कि कई बूंद आंसुओं की भी गिर पड़ी। इस बीच में कुमार की निगाह भी उस तस्वीर पर जा पड़ी। एकटक देखते रहे और जब वन कन्या बहुत दूर निकल गई तब फतेह सिंह से बातचीत करने लगे। कुमार, क्यों फतेह सिंह, ये कौन है, कुछ जानते हो? फतेह सिंह, मैं कुछ भी नहीं जानता, मगर इतना कह सकता हूँ कि किसी राजा की लड़की है। कुमार, ये किताब जो इसके हाथ में है ज़रूर वही है जो मुझको तिलिस्म से मिली थी, जिसको शिवदत्त के अय्यारों ने चुराया था, जिसके लिए तेज सिंह और बद्रीनाथ में बदाबदी हुई है और जिसकी खोज में हमारे अय्यार लगे हुए हैं। फतेह सिंह, मगर वह किताब इसके हाथ कैसे लगी? कुमार, इसका तो ताजुब हुआ है, मगर इससे भी ज़्यादा ताजुब की बात है, शायद तुमने ख्याल नहीं किया। फतेह सिंह, नहीं, वह क्या? कुमार, वह तस्वीर भी मेरी ही है जिसको बगल वाली औरत के हाथ से उसने लिया था। फतेह सिंह, यह तो आपने और भी आश्चर्य की बात सुनाई। कुमार, मैं तो अजब हैरानी में पड़ा हूँ, कुछ समझ ही नहीं आता कि मामला क्या है। अच्छा चलो पीछे पीछे देखें ये सब जाती कहाँ है। फतेह सिंह, चलिए। कुमार और फतेह सिंह उसी तरफ़ चले जिधर वह औरतें गई थी।
थोड़ी ही दूर गए होंगे कि पीछे से किसी ने आवाज़ दी। फिर के देखा तो तेज सिंह पर नज़र पड़ी, ठहर गए। जब पास पहुँचे, उन्हें घबराए हुए और बदो होशो हवास देखकर पूछा, क्यों, क्या है जो ऐसी सूरत बनाए हो? तेज सिंह ने कहा, है क्या, बस हम आपसे ज़िंदगी भर के लिए जुदा होते हैं। इससे ज़्यादा ना बोल सके। गला भर आया, आँखों से आंसुओं की बूंदें टपाटप गिरने लगी। तेज सिंह की अधूरी बात सुन और उनकी ऐसी हालत देख कुमार भी बेचैन हो गए। मगर ये कुछ भी ना जान पड़ा कि तेज सिंह के इस तरह बेदिल होने का क्या अजब मतलब है। फतेह सिंह से इनकी ये दशा देखी ना गई। अपने रुमाल से दोनों की आँखें पूछी। इसके बाद तेज सिंह से पूछा, आपकी ऐसी हालत क्यों हो रही है? कुछ मुँह से तो कहिए, क्या सबब है जो जन्म भर के लिए आप कुमार से जुदा होंगे? तेज सिंह ने अपने को संभाल कर कहा, तिलस्मी किताब हम लोगों के हाथ ना लगी और ना मिलने की कोई उम्मीद है, इसलिए अपने कॉल पर सिर मुंडा के निकल जाना पड़ेगा। इसका जवाब कुंवर वीरेंद्र सिंह और फतेह सिंह कुछ दिया ही चाहते थे कि देवी सिंह और पंडित जगन्नाथ जोशी भी घूमते हुए आ पहुँचे। जोशी जी ने पुकार कर कहा, तेज सिंह, घबराइए मत, अगर आपको किताब ना मिली तो लोगों के पास भी ना रही, जो मैंने पहले कहा था वही हुआ। उस किताब को कोई तीसरा ही ले गया। अब तेज सिंह का जी कुछ ठिकाने हुआ। कुमार ने कहा, वाह, खूब, आप भी रोए और मुझको भी रुलाया। जिसके हाथ में किताब पहुँची उसे मैंने देखा, मगर उसका हाल कहने का कुछ मौका तो मिला नहीं, तुम पहले ही रोने लगे। इतना कह के कुमार ने उस तरफ़ देखा जिधर वे औरतें गई थी, मगर कुछ दिखाई नहीं पड़ा। तेज सिंह ने घबरा कर कहा, आपने किसके हाथ में किताब देखी? वह आदमी कहाँ है? कुमार ने जवाब दिया, मैं क्या बताऊँ कहाँ है, चलो उस तरफ़ शायद दिखाई दे जाए। हाय, विपत पर विपत बढ़ती ही जाती है। आगे आगे कुमार तथा पीछे पीछे तीनों अय्यार और फतेह सिंह उस तरफ़ चले जिधर वे औरतें गई थी। मगर तेज सिंह, देवी सिंह और जोशी जी हैरान थे कि कुमार किसको खोज रहे हैं, वह किताब किसके हाथ लगी है, या जब देखा ही था तो छीन क्यों ना लिया। कई दफा चाहा कि कुमार से इन बातों को पूछें, मगर उनको घबराए हुए इधर उधर देखते और लंबी लंबी साँसें लेते देख तेज सिंह ने कुछ ना पूछा। पहर भर तक कुमार ने चारों तरफ़ खोजा, मगर फिर उन औरतों पर निगाह न पड़ी। आखिर आँखें डबडबा आई और एक पेड़ के नीचे खड़े हो गए। तेज सिंह ने पूछा, आप कुछ खुलासा कहिए भी तो कि क्या मामला है? कुमार ने कहा, अब इस जगह कुछ ना कहेंगे, लश्कर में चलो, फिर जो कुछ है सुन लेना। सब कोई लश्कर में पहुँचे। कुमार ने कहा, पहले तिलस्मी खंडहर में चलो, देखें बद्रीनाथ की क्या कैफियत है। यह कहकर खंडहर की तरफ़ चले। अय्यार सब पीछे पीछे रवाना हुए। खंडहर के दरवाजे के अंदर पैर रखा ही था कि सामने से पंडित बद्रीनाथ, पन्नालाल वगैरह आते दिखाई पड़े। कुमार, ये देखो, वह लोग इधर ही चले आ रहे हैं, मगर ये बद्रीनाथ छूट कैसे पाए?
तेज सिंह, बड़े ताजुब की बात है। देवी सिंह, कहीं किताब उन लोगों के हाथ तो नहीं लग गई, अगर ऐसा हुआ तो बड़ी मुश्किल होगी। फतेह सिंह, इसमें निश्चिंत रहो, वह किताब इनके हाथ अब तक नहीं लगी। हाँ आगे मिल जाए तो मैं नहीं कह सकता, क्योंकि अभी थोड़ी देर हुई है, वह दूसरे के हाथ में देखी जा चुकी है। इतने में बद्रीनाथ वगैरह पास आ गए। पन्नालाल ने पुकार के कहा, क्यों तेज सिंह, अब तो हार गए ना? तेज सिंह, हम क्यों हारे? बद्रीनाथ, क्यों नहीं हारे? हम छूट भी गए और किताब भी ना दी। तेज सिंह, किताब तो हम पा गए, तुम चाहे अपने आप छूटो या मेरे छुड़ाने से छूटो, किताब पाना ही हमारा जीतना हो गया। अब तुमको चाहिए कि महाराज शिवदत्त को छोड़कर कुमार के साथ रहो। बद्रीनाथ, हमको वो किताब दिखा तो हम अभी ताबेदारी कबूल करते हैं। तेज सिंह तो तुम ही क्यों नहीं दिखा देते? जब तुम्हारे पास नहीं तो साबित हो गया कि हम पा गए। बद्रीनाथ, बस बस, हम बेफिक्र हो गए। तुम्हारी बातचीत से मालूम हो गया कि तुमने किताब नहीं पाई और उसे कोई तीसरा ही उड़ा ले गया। अभी तक हम डरे हुए थे। देवी सिंह, फिर आखिर हारा कौन? ये भी तो बता दो। बद्रीनाथ, कोई भी नहीं हारा। कुमार अच्छा ये तो कहो तुम छूटे कैसे? बद्रीनाथ, बस ईश्वर ने छुड़ा दिया। जानबूझ के कोई तरकीब नहीं की गई। पन्नालाल ने उसके सिर पर एक लकड़ी रखी। उस पत्थर के आदमी ने मुझको छोड़ लकड़ी पकड़ी, बस में छूट गया। उसके हाथ में वह लकड़ी अभी तक मौजूद है। कुमार अच्छा हुआ, दोनों ही की बात रह गई। बद्रीनाथ, कुमार मेरा जी तो चाहता है कि आपके साथ रहूँ, मगर क्या करूँ, नमक हरामी नहीं कर सकता, कोई तो सबब होना चाहिए। अब मुझे आज्ञा हो तो विदा हो। कुमार अच्छा जाओ, ज्योतिषी। अच्छा हमारी तरफ़ नहीं होते तो ना सही, मगर अय्यारी तो बंद करो यार। तेज सिंह, वाह जोशी जी, आखिर वेद पाठी ही रहे, अय्यारी से क्या डरना, ये लोग जितना जी चाहें ज़ोर लगा ले। पन्नालाल, खैर देखा जाएगा, अभी तो जाते हैं। जय माया की। तेज सिंह, जय माया की। बद्रीनाथ वगैरह वहाँ से चले गए। फिर कुमार भी तिलिस्म में ना गए और अपने डेरे में चले आए। रात को कुमार के डेरे में सब अय्यार और फतेह सिंह इकट्ठे हुए। दरबानों को हुक्म दिया कि कोई अंदर ना जाने पाए। तेज सिंह ने कुमार से पूछा, अब बताइए किताब किसके हाथ में देखी थी, वह कौन है और आपने किताब लेने की कोशिश क्यों नहीं की? कुमार ने जवाब दिया, ये तो मैं नहीं जानता कि वह कौन है, लेकिन जो भी हो, अगर कुमारी चंद्रकांता से बढ़ के नहीं है तो किसी तरह कम भी नहीं है। उसके हुस्न ने मुझे उससे किताब छीनने ही ना दी। तेज सिंह, कुमारी चंद्रकांता से और उस किताब से क्या संबंध? खुलासा कहिए तो कुछ मालूम हो। कुमार, क्या कहें, हमारी तो अजब हालत है। तेज सिंह, आपकी विचित्र ही दशा हो रही है, कुछ समझ में नहीं आता। फतेह सिंह की तरफ़ देखकर बोले, आप तो इनके साथ थे, आप ही को कुछ हार खुलासा कर दीजिए। ये तो बारह दफा लंबी सांस लेंगे तो डेढ़ बात कहेंगे। जगह जगह तो इनको इश्क पैदा होता है, एक बला से छूटे नहीं, दूसरी खरीदने को तैयार हो गए।
फतेह सिंह ने सब हाल खुलासा कह सुनाया। तेज सिंह बहुत हैरान हुए कि वह कौन थी और उसने कुमार को पहले कब देखा। कब आशिक हुई और तस्वीर कैसे उतरवा मंगाई। जोशी जी ने कई दफ़ा रमल फेंका, मगर खुलासा हाल मालूम ना हो सका। हाँ इतना कहा कि किसी राजा की लड़की है। आधी रात तक सब कोई बैठे रहे, मगर कोई काम ना हुआ। आखिर ये बात ठहरी कि जिस तरह बने उन औरतों को ढूंढना चाहिए। सब कोई अपने डेरे में आराम करने चले गए। रात भर कुमार को वन कन्या की याद ने सोने ना दिया। कभी उसकी बोली भाली सूरत याद करते, कभी उसकी आँखों से गिरे हुए आंसुओं के ध्यान में डूबे रहते। इसी तरह करवटें बदलते और लंबी सांस लेते रात बीत गई, बल्कि घंटा भर दिन चढ़ाया, पर कुमार अपने पलंग पर से ना उठे। तेज सिंह ने आकर देखा तो कुमार चादर से मुँह लपेटे पड़े हैं। मुँह की तरफ़ का बिल्कुल कपड़ा गीला हो रहा है। दिल में समझ गए कि वन कन्या का इश्क पूरे तौर पर असर कर गया है। इस वक्त नसीहत करना भी उचित नहीं। आवाज़ दी, आप सोते हैं या जागते हैं? कुमार, नहीं जागते तो हैं। तेज सिंह, फिर उठे क्यों नहीं? अब तो रोज सवेरे ही स्नान पूजा से छुट्टी कर लेते हैं। आज क्या हुआ? नहीं, कुछ नहीं। कहते हुए कुमार उठ बैठे। जल्दी जल्दी स्नान से छुट्टी पाकर भोजन किया। तेज सिंह वगैरह इनके पहले ही सब कामों से निश्चित हो चुके थे। उन लोगों ने भी कुछ भोजन कर लिया और औरतों को ढूँढने के लिए जंगल में जाने को तैयार हुए। कुमार ने कहा, हम भी चलेंगे। सभी ने समझाया कि आप चलकर क्या करेंगे, हम लोग पता लगाते हैं। आपके चलने से हमारे काम में हर्ज होगा। मगर कुमार ने कहा, कोई हर्ज ना होगा, हम फतेह सिंह को अपने साथ लेते चलते हैं। तुम्हारा जहाँ जी चाहे घूमना, हम उसके साथ इधर उधर फिरेंगे। तेज सिंह ने फिर समझाया कि कहीं शिवदत्त के अय्यार लोग आपको धोखे में न फंसा ले, मगर कुमार ने एक ना मानी। आखिर लाचार होकर कुमार और फतेह सिंह को साथ ले जंगल की तरफ़ रवाना हुए। थोड़ी दूर घने जंगल में जाकर उन लोगों को एक जगह बैठा कर तीनों अय्यार अलग अलग उन औरतों की खोज में रवाना हुए। अय्यारों के चले जाने पर कुंवर वीरेंद्र सिंह फतेह सिंह से बातें करने लगे, मगर सिवाय वनकन्या के कोई दूसरा ज़िक्र कुमार की ज़ुबान पर था ही नहीं। कुंवर वीरेंद्र सिंह बैठे फतेह सिंह से बातें कर रहे थे कि एक मालिन जो जवान और खूबसूरत भी थी, हाथ में जंगली फूलों की डाली लिए कुमार के बगल से इस तरह निकली जैसे उसको ये मालूम नहीं कि यहाँ कोई है। मुझसे कहती जाती थी, आज जंगली फूलों का गहना बनाने में देर हो गई, ज़रूर कुमारी खफा होंगी, देखिए क्या दुर्दशा होती है। इस बात को दोनों ने सुना। कुमार ने फतेह सिंह से कहा, मालूम होता है ये उन्हीं की मालिन है, इसको बुला के पूछो तो सही। फतेह सिंह ने आवाज़ दी, उसने चौंक कर पीछे देखा। फतेह सिंह ने हाथ के इशारे से फिर बुलाया। वह डरती कांपती उनके पास आ गई। फतेह सिंह ने पूछा, तू कौन है और फूलों के गहने किसके वास्ते लिए जा रही है?
उसने जवाब दिया, मैं मालिन हूँ, ये नहीं कह सकती कि किसके यहाँ रहती हूँ और ये फूल के गहने किसके वास्ते लिए जाती हूँ। आप मुझको छोड़ दें, मैं बड़ी गरीब हूँ, मेरे मारने से कुछ हाथ ना लगेगा, हाथ जोड़ती हूँ, मेरी जान मत लीजिए। ऐसी ऐसी बातें कह मालिन रोने और गिड़गिड़ाने लगी। फूलों की डालियाँ आगे रखी हुई थी, जिनकी तेज खुशबू फैल रही थी। इतने में एक नकाबपोश वहाँ आ पहुँचा और कुमार की तरफ़ मुँह करके बोला, आप इसके फेर में ना पड़ें, ये अय्यार है। अगर थोड़ी देर और फूलों की खुशबू दिमाग में चढ़ेगी तो आप बेहोश हो जाएँगे। उस नकाबपोश ने इतना कहा ही था कि वह मालिन उठकर भागने लगी, मगर फतेह सिंह ने झट हाथ पकड़ लिया। सवार उसी वक्त चला गया। कुमार ने फतेह सिंह से कहा, मालूम नहीं सवार कौन है और मेरे साथ ये नेकी करने की उसको क्या ज़रूरत थी। फतेह सिंह ने जवाब दिया, इसका हाल मालूम होना मुश्किल है क्योंकि वह खुद अपने को छिपा रहा है। खैर, जो हो यहाँ ठहरना मुनासिब नहीं। देखिए, अगर ये सवार ना आता तो हम लोग फंस ही चुके थे। कुमार ने कहा, तुम्हारा ये कहना बहुत ठीक है। खैर, अब चलो और इसको अपने साथ लेते चलो। वहाँ चलकर पूछ लेंगे कि ये कौन है। जब कुमार अपने खेमे में फतेह सिंह और उस अय्यार को लिए हुए पहुँचे तो बोले, अब इससे पूछो कि इसका नाम क्या है। फतेह सिंह ने जवाब दिया, भला ये ठीक ठीक अपना नाम क्यों बताएगा? देखिए, मैं अभी मालूम किए लेता हूँ। फतेह सिंह ने गर्म पानी मंगवा कर उस अय्यार का मुँह धुलाया। अब साफ़ पहचाने गए कि पंडित बद्रीनाथ हैं। कुमार ने पूछा, क्यों अब तुम्हारे साथ क्या किया जाए? बद्रीनाथ ने जवाब दिया, जो मुनासिब हो। कुमार ने फतेह सिंह से कहा, इनकी तुम हिफाजत करो, जब तेज सिंह आएँगे तो वही इनका फैसला करेंगे। ये सुन फतेह सिंह बद्रीनाथ को ले अपने खेमे में चले गए। शाम को बल्कि कुछ रात बीते तेज सिंह, देवी सिंह और जोशी जी लौट कर आए और कुमार के खेमे में गए। उन्होंने पूछा, कहो, कुछ पता लगा? तेज सिंह, कुछ पता ना लगा, दिन भर परेशान हुए मगर कोई काम न चला। कुमार, फिर अब क्या किया जाएगा? तेज सिंह, किया क्या जाएगा, आजकल में पता लगेगा ही। कुमार, हमने भी एक अय्यार को गिरफ़्तार किया है। तेज सिंह, हैं किसको, वह कहाँ है? कुमार, फतेह सिंह के पहरे में है, उसको बुला के देखो कौन है। देवी सिंह को भेजकर फतेह सिंह को मैं अय्यार के बुलवाया। जब बद्रीनाथ की सूरत देखी तो खुश हो गए और बोले, क्यों, अब क्या इरादा है? बद्रीनाथ, जो पहले था वही अब भी है। तेज सिंह, अब भी शिवदत्त का साथ छोड़ोगे या नहीं? बद्रीनाथ, महाराज शिवदत्त का साथ क्यों छोड़ने लगे? तेज सिंह, तो फिर कैद हो जाओगे। बद्रीनाथ, चाहे जो हो। तेज सिंह, ये ना समझना कि तुम्हारे साथी लोग छुड़ा ले जाएँगे, हमारा कैद खाना ऐसा नहीं है। बद्रीनाथ, उस कैद खाने का हाल भी मालूम है, वहाँ भेजो भी तो सही। देवी सिंह, वाह रे निडर। तेज सिंह ने फतेह सिंह से कहा, इनके ऊपर सख्त पहरा मुकर्रर कीजिए, अब रात हो गई है, कल इनको बड़े घर पहुंचाया जाएगा।
फतेह सिंह ने अपने मातहत सिपाहियों को बुलाकर बद्रीनाथ को उनके सुपुर्द किया। इतने ही में चौबदार ने आकर एक खत उनके हाथ में दिया और कहा कि एक नकाबपोश सवार बाहर हाजिर है, जिसे ये खत राजकुमार को देने के लिए दिया है। तेज सिंह ने लिफाफे को देखा, ये लिखा हुआ था, कुंवर वीरेंद्र सिंह जी के चरण कमलों में तेज सिंह ने कुमार के हाथ में दे दिया। उन्होंने खोलकर पढ़ा, सुख संपत्ति सब त्याग्यो जिनके हेत, वे निर्मोही ऐसे सुधो न लेत, राज छोड़ बंजोगी भसम रमाए, विरह अनल की धुनी तापत हाय, कोई वियोग नहीं। पढ़ते ही आँखें डबडबा आई, बंधे गले से अटक कर बोले, उसको अंदर बुलाओ जो खत लाया है। हुक्म पाते ही चौबदार उस नकाबपोश सवार को लेने बाहर गया, मगर तुरंत वापस आकर बोला, वह सवार तो मालूम नहीं कहाँ चला गया। इस बात को सुनते ही कुमार के जी को कितना दुख हुआ वे ही जानते होंगे। वह खत तेज सिंह के हाथ में दिया, उन्होंने भी पढ़ा। इसके पढ़ने से मालूम होता है ये खत उसी ने भेजा है जिसकी खोज में दिन भर हम लोग हैरान हुए, और ये तो साफ ही है कि वह भी आपकी मोहब्बत में डूबी हुई है। फिर आपको इतना रंज ना करना चाहिए। कुमार ने कहा, इस खत ने तो इश्क की आग में घी का काम किया, उसका ख्याल और भी बढ़ गया, घट कैसे सकता है। खैर अब जाओ, तुम लोग भी आराम करो, कल जो कुछ होगा देखा जाएगा। कल रात से आज की रात कुमार को और भी भारी गुजरी। बार बार उस बरवे को पढ़ते रहे। सवेरा होते ही उठे, स्नान पूजा कर जंगल में जाने के लिए तेज सिंह को बुलाया, वह भी आए। आज भी तेज सिंह ने मना किया, मगर कुमार ने न माना। तब तेज सिंह ने उन तिलस्मी फूलों में से गुलाब का फूल पानी में घिसकर कुमार और फतेह सिंह को पिलाया और कहा कि अब जहां जी चाहिए घूमिए, कोई बेहोश करके आपको नहीं ले जा सकता। हाँ, जबरदस्ती पकड़ ले तो मैं नहीं कह सकता। कुमार ने कहा, ऐसा कौन है जो मुझको जबरदस्ती पकड़ ले? पांचों आदमी जंगल में गए। कुछ दूर कुमार और फतेह सिंह को छोड़ तीनों अय्यार अलग अलग हो गए। कुंवर वीरेंद्र सिंह फतेह सिंह के साथ इधर उधर घूमने लगे। घूमते घूमते कुमार बहुत दूर निकल गए। देखा कि दो नकाबपोश सवार सामने से आ रहे हैं। जब कुमार से थोड़ी दूर रह गए तो एक सवार घोड़े पर से उतर पड़ा और जमीन पर कुछ रख के फिर सवार हो गया। कुमार उसकी तरफ बढ़े। जब पास पहुंचे तो वे दोनों सवार यह कह के चले गए कि इस किताब और खत को ले लीजिए। कुमार ने पास जाकर देखा तो वही तिलस्मी किताब नजर पड़ी। उसके ऊपर एक खत और बगल में कलम, दवात और कागज भी मौजूद पाया। कुमार ने खुशी खुशी उस किताब को उठा लिया और फतेह सिंह की तरफ देखकर बोले, ये किताब देकर दोनों सवार चले क्यों गए? सो कुछ समझ में नहीं आता, मगर बोली से मालूम होता है कि वह सवार औरत है जिसने मुझे किताब उठा लेने के लिए कहा। देखें खत में क्या लिखा है। ये कह खत खोलकर पढ़ने लगे। ये लिखा था, मेरा जी तुमसे अटका है और जिसको तुम चाहते हो वह बेचारी तिलिस्मी में फंसी है। अगर उसको किसी तरह की तकलीफ़ होगी तो तुम्हारा जी दुखी होगा। तुम्हारी खुशी से मुझको भी खुशी है। ये समझकर किताब तुम्हारे हवाले करती हूँ। खुशी से तिलिस्म तोड़ो और चंद्रकांता को छुड़ाओ, मगर मुझको भूल ना जाना। तुम्हें उसी की कसम जिसको ज़्यादा चाहते हो। इस खत का जवाब लिखकर उसी जगह रख देना जहाँ से किताब उठाओगे। खत पढ़कर कुमार ने तुरंत जवाब लिखा, इस तिलस्मी किताब को हाथ में लिए मैंने जिस वक्त तुमको देखा, उसी वक्त से तुम्हारे मिलने को जी तरस रहा है। मैं उस दिन अपने को बड़ा भाग्यवान जानूँगा जिस दिन मेरी आँखें दोनों प्रेमियों को देख ठंडी होंगी। मगर तुमको तो मेरी सूरत से नफरत है, तुम्हारा वीरेंद्र। जवाब लिखकर कुमार ने उसी जगह पर रख दिया। वे दोनों सवार दूर खड़े दिखाई दिए। कुमार देर तक खड़े राह देखते रहे, मगर वे नज़दीक न आए। जब कुमार कुछ दूर हट गए, तब उनमें से एक ने आकर खत का जवाब उठा लिया और देखते देखते नज़रों की ओट हो गया। कुमार भी फतेह सिंह के साथ लश्कर में आए। कुछ रात गए, तेज सिंह वगैरह भी वापस आकर कुमार के खेमे में इकट्ठे हुए। तेज सिंह ने कहा, आज भी किसी का पता न लगा। हाँ, कई नकाबपोश सवारों को इधर उधर घूमते देखा। मैंने चाहा कि उनका पता लगाऊँ, मगर ना हो सका, क्योंकि वे लोग भी चालाकी से घूमते थे, मगर कल ज़रूर हम लोगों का पता लगा लेंगे। कुमार ने कहा, देखो, तुम्हारे लिए कुछ ना हुआ, मगर मैंने कैसी अयारी की कि खोई हुई चीज़ को ढूंढ निकाला। देखो ये तिलस्मी किताब, ये कह कुमार ने किताब तेज सिंह के आगे रख दी। तेज सिंह ने कहा, आप जो कुछ अयारी करेंगे वह तो मालूम ही है, मगर ये बताइए कि किताब कैसे हाथ लगी, जो बात होती है ताजुब की। कुमार ने बिल्कुल हाल किताब पाने का कह सुनाया। तब वह खत दिखाई और जो कुछ जवाब लिखा था वह भी कहा। जोशी जी ने कहा, क्यों ना हो, फिर तो बड़े घर की लड़की है। किसी तरह से कुमार को दुख देना पसंद ना किया। सिवाय इसके खत पढ़ने से यह भी मालूम होता है कि वह कुमार के पूरे पूरे हाल से वाकिफ है, मगर हम लोग बिल्कुल नहीं जान सकते कि वह कौन है। कुमार ने कहा, इसकी शर्म तो तेज सिंह को होनी चाहिए कि इतने बड़े यार होकर दो चार औरतों का पता नहीं लगा सकते। तेज सिंह पता तो ऐसा लगाएँगे कि आप भी खुश हो जाएँगे, मगर अब किताब मिल गई है तो पहले तिलस्म के काम से छुट्टी पा लेनी चाहिए। कुमार, तब तक क्या वे सब बैठी रहेंगी? तेज सिंह, अब क्या आपको कुमारी चंद्रकांता की फ़िक्र ना रही? कुमार, क्यों नहीं? कुमारी की मोहब्बत भी मेरे नस नस में बसी हुई है, मगर तुम भी तो इंसाफ करो कि इसकी मोहब्बत मेरे साथ कैसी सच्ची है। यहाँ तक कि मेरे ही सबब से कुमारी चंद्रकांता को मुझसे भी बढ़कर समझ रखा है। तेज सिंह, हम ये तो नहीं कह सकते कि उसकी मोहब्बत की तरफ़ ख्याल न करें, मगर तिलस्म का भी तो ख्याल होना चाहिए। कुमार तो ऐसा करो जिसमें दोनों का काम चले। तेज सिंह, ऐसा ही होगा, दिन को तिलस्म तोड़ने का काम करेंगे और रात को लोगों का पता लगाएँगे।
आज की रात फिर उसी तरह कटी। सवेरे मामूली कामों से छुट्टी पाकर वीरेंद्र सिंह, तेज सिंह और जोशी जी तिलस्म में घुसे। तिलस्मी किताब साथ थी। जैसे जैसे उसमें लिखा हुआ था, उसी तरह ये लोग तिलस्म तोड़ने लगे। तिलस्मी किताब में पहले ही लिखा हुआ था कि तिलस्म तोड़ने वाले को चाहिए कि जब पहर दिन बाकी रहे, तिलस्म से बाहर हो जाए और इसके बाद कोई काम तिलस्म तोड़ने का ना करे। तिलस्मी खंडहर में घुसकर पहले वे उस दालान में गए जहाँ पत्थर के चबूतरे पर पत्थर ही का आदमी सोया हुआ था। कुमार ने इसी जगह से तिलस्म तोड़ने में हाथ लगाया। जिस चबूतरे पर पत्थर का आदमी सोया था, उसके सिराने की तरफ़ पाँच हाथ हटकर कुमार ने अपने हाथ से ज़मीन खोदी। गजबर खोदने के बाद एक सफ़ेद पत्थर की चट्टान देखी, जिसमें उठाने के लिए लोहे की मज़बूत कड़ी लगी हुई भी थी। कड़ी में हाथ डाल के पत्थर उठाकर बाहर किया। तहखाना मालूम पड़ा, जिसमें उतरने के लिए सीढ़ियाँ बनी थी। तेज सिंह ने मशाल जला ली। उसी की रोशनी में सब कोई नीचे उतरे। खूब खुलासी कोठरी देखी। कहीं गर्द या कूड़े का नमो निशान नहीं। बीच में संगमरमर पत्थर की खूबसूरत पुतली एक हाथ में काटी, दूसरे हाथ में हथौड़ी लिए खड़ी थी। कुमार ने उसको हाथ से हथौड़ी काटी लेकर उसी के बाएँ कान में काटी डाल हथौड़ी से ठोक दी। साथ ही उस पुतली के होंठ हिलने लगे और उसमें से बाजे की सी आवाज़ आने लगी। मालूम होता था मानो वह पुतली गा रही है। थोड़ी देर तक यही कैफियत रही। एकाएक पुतली के बाएँ दाहिने दोनों अंगों के दो टुकड़े हो गए और उसके पेट में से आठ अंगुल का छोटा सा गुलाब पौधा, जिसमें कई फूल भी लगे हुए थे और डाल में एक ताली लटक रही थी, निकला। साथ ही इसके एक छोटा सा तांबे का पात्र भी मिला, जिस पर कुछ लिखा हुआ था। कुमार ने उसे पढ़ा। इस पेड़ को हमारे यहाँ के वैद्य अजायब दत्त ने मसाले से बनाया है। इन फूलों से बराबर गुलाब की खुशबू निकलकर दूर दूर तक फैला करेगी। दरबार में रखने के लिए एक नायाब पौधा सौगात के तौर पर वैद्य जी ने तुम्हारे वास्ते रखा है। इसको पढ़कर कुमार बहुत खुश हुए और ज्योतिषी जी की तरफ़ देखकर बोले, ये बहुत अच्छी चीज़ मुझको मिली। देखिए इस वक्त भी इन फूलों में से कैसी अच्छी खुशबू निकलकर फैल रही है। तेज सिंह, इसमें तो कोई शक नहीं। देवी सिंह, एक से बढ़कर एक कारीगरी दिखाई पड़ती है। अभी कुमार बात कर रहे थे कि कोठरी के एक तरफ़ का दरवाज़ा खुल गया। अंधेरी कोठरी में अभी तक इन लोगों ने कोई दरवाज़ा या उसका निशान नहीं देखा था, पर इस दरवाजे के खुलने से कोठरी में बखूबी रोशनी पहुँची। मशाल बुझा दी गई और ये लोग उस दरवाजे की राह से बाहर हुए। एक छोटा सा खूबसूरत बाग देखा। ये बाग वही था जिसमें चपला आई थी और जिसका हाल हम दूसरे भाग में सुना चुके हैं।
बमूजिब लिखे तिलस्मी किताब के कुमार ने उस ताली में एक रस्सी बांधी जो पुतली के पेट से निकली थी। रस्सी हाथ में थाम ताली को ज़मीन में घसीटते हुए कुमार बाग में घूमने लगे। हर एक रवीशों और क्वारियों में घूमते हुए एक फव्वारे के पास ताली ज़मीन से चिपक गई। उसी जगह ये लोग भी ठहर गए। कुमार के कहे मुताबिक सभी ने उस ज़मीन को खोदना शुरू किया। दो तीन हाथ खोदा कि जोशी जी ने कहा, अब पहर भर दिन बाकी रह गया है, तिलिस्म से बाहर होना चाहिए। कुमार ने ताली उठा ली और चारों आदमी कोठे की राह से होते हुए ऊपर चढ़ के उस दालान में पहुँचे, जहाँ चबूतरे पर पत्थर का आदमी सोया था। उसके सिरहाने की तरफ़ ज़मीन खोदकर जो पत्थर की चट्टान निकली थी, उसी को उलटकर तहखाने के मुँह पर ढांप दिया। उसके दोनों तरफ़ उठाने के लिए कड़ी लगी हुई थी और उल्टी तरफ़ एक ताला भी बना हुआ था। उसी ताली से जो पुतली के पेट से निकली थी, ये ताला बंद भी कर दिया। चारों आदमी खंडहर से निकल कुमार के खेमे में आए। थोड़ी देर आराम कर लेने के बाद तेज सिंह, देवी सिंह और जोशी जी कुमार से कह के वन कन्या की ठो में जंगल की तरफ़ रवाना हुए। इस समय दिन अनुमानत दो घंटे बाकी होगा। ये तीनों अय्यार थोड़ी ही दूर गए होंगे कि एक नकाबपोश जाता हुआ दिखा। देवी सिंह वगैरह पेड़ों की आड़ में दिए उसी के पीछे पीछे रवाना हुए। वह सवार कुछ पश्चिम हटता हुआ सीधे चुनारगढ़ की तरफ़ जा रहा था। कई दफ़ा रास्ते में रुका, पीछे फिर कर देखा और बढ़ा। सूरज अस्त हो गया। अंधेरी रात ने अपना दखल कर लिया। घना जंगल अंधेरी रात में डरावना मालूम होने लगा। अब ये तीनों अय्यार सूखे पत्तों की आवाज़ पर जो टापों के पड़ने से होती थी जाने लगे। घंटे भर रात जाते जाते उस जंगल के किनारे पहुँचे। नकाबपोश सवार घोड़े पर से उतर पड़ा। उस जगह बहुत से घोड़े बंधे थे। वहीं पर अपना घोड़ा भी बाँध दिया। एक तरफ़ घास का ढेर लगा हुआ था। उसमें से घास उठाकर घोड़े के आगे रख दी और वहाँ से पैदल रवाना हुआ। उस नकाबपोश के पीछे पीछे चलते हुए ये तीनों अय्यार पहर रात बीते गंगा किनारे पहुँचे। दूर से जल में दो रोशनियाँ दिखाई पड़ी। मालूम होता था जैसे तो चंद्रमा गंगा जी में उतर आए हैं। सफ़ेद रोशनी जल पर फैल रही थी। जब पास पहुँचे, देखा कि सजी हुई नाव पर कई खूबसूरत औरतें बैठी हैं। बीच में ऊँची गद्दी पर एक कमसिन नाजुक औरत जिसका रुआब देखने वालों पर छा रहा है, बैठी है। चाँद सा चेहरा दूर से चमक रहा है। दोनों तरफ़ महताब जल रहे हैं। नकाबपोश ने किनारे पहुंचकर ज़ोर से सीटी बजाई। साथ ही उस नाव में से इस तरह सीटी की आवाज़ आई जैसे किसी ने जवाब दिया हो। उन औरतों में से जो उस नाव पर बैठी थी, दो औरतें उठ खड़ी हुई तथा नीचे उतरकर एक ढोंगी जो उस नाव के साथ बंधी थी, खोलकर किनारे ला नकाबपोश को उस पर चढ़ा ले गई।
अब ये तीनों अय्यार आपस में बातें करने लगे। तेज सिंह, वाह, इस नाव पर छूटते हुए दो महताबों के बीच ये औरतें कैसी भली मालूम होती हैं। जोशी, परियों का अखाड़ा मालूम होता है, चलो तैर कर उनके पास चलें। देवी सिंह, जोशी जी कहीं ऐसा ना हो कि परियाँ आपको उड़ा ले जाएँ, फिर हमारी मंडली में एक दोस्त कम हो जाएगा। तेज सिंह, मैं जहाँ तक ख्याल करता हूँ ये उन्हीं लोगों की मंडली है जिन्हें कुमार ने देखा था। देवी सिंह, इसमें तो कोई शक नहीं। जोशी, तो तैर कर चलते क्यों नहीं? तुम तो जल से ऐसा डरते हो जैसे कोई बूढ़ा आफी और नहीं डरता हो। देवी सिंह, फिर तुम्हारे साथ आने से क्या फ़ायदा? तुम्हारी तो बड़ी तारीफ़ सुनते थे कि जोशी जी ऐसे हैं, वैसे हैं, पहिया हैं, चरखे हैं, मगर कुछ नहीं, एक अदनी सी मंडली का पता नहीं लगा सकते। जोशी, मैं क्या खाक बताऊँ, वे लोग तो मुझसे भी ज़्यादा उत्साह मालूम होती हैं। सभी ने अपने अपने नाम ही बदल दिए हैं। असल नाम का पता लगाना चाहते हैं तो अजीबो गरीब नामों का पता लगता है। किसी का नाम वियोगनी, किसी का नाम योगनी, किसी का भूतनी, किसी का डाकनी। भला बताइए क्या मैं मान लूँ कि इन लोगों की यही नाम है? तेज सिंह, तो इन लोगों ने अपना नाम क्यों बदल लिया? जोशी, हम लोगों को उल्लू बनाने के लिए। अच्छा, तो अब क्या करेंगे? जोशी, मकाम के बारे में जब रमल से दरख्यात करते हैं तो मालूम होता है कि लोगों का मकाम जल में है। तो क्या हम समझ लें कि ये लोग जलवासी अर्थात मछली हैं? तेज सिंह, ये तो ठीक ही है, देखिए जलवासी हैं कि नहीं। जोशी, भाई सुनो, रमल के काम में ये चारों पदार्थ हवा, पानी, मिट्टी और आग हमेशा विघ्न डालते हैं। और अगर कोई आदमी जोशी या रमाल को छकाना चाहे तो इन चारों के हेर फेर से खूब छकाया जा सकता है। जोशी बेचारा खाक ना कर सके, पोथी पत्थर बेकार का बोझ हो जाए। तेज सिंह, ये कैसे? खुलासा बताओ तो कुछ हम लोग भी समझें, वक्त पर काम ही आएगा। जोशी, बता देंगे इस वक्त जिस काम को आए हो वह करो, चलो तैर कर चले। तेज सिंह, चलो। ये तीनों अय्यार तैर कर नाव के पास गए। बटुआ यारी का कमर में बांधा, कपड़ा लत्ता किनारे रखकर जल में उतर गए। मगर दो चार हाथ गए होंगे कि पीछे से सीटी की आवाज़ आई। साथ ही नाव पर जो महताब जल रहे थे बुझ गए, जैसे किसी ने उन्हें जल्दी से जल में फेंक दिया हो। अब बिल्कुल अंधेरा हो गया, नाव नज़रों से छिप गई। देवी सिंह ने कहा, लीजिए चलिए तैर करके। तेज सिंह, ये सब बड़ी शैतान मालूम होती हैं। जोशी, मैंने तो पहले ही कहा कि ये सब की सब आफत है। अब आपको मालूम हुआ ना कि मैं सच कहता था, इन लोगों ने हमारे नजुम को मिट्टी कर दिया। देवी सिंह, चलिए किनारे। इन्होंने तो बेढंग छकाया। मालूम होता है कि किनारे पर कोई पहरे वाला खड़ा देखता था। जब हम लोग तैर कर जाने लगे उसे सीटी बजाई, बस अंधेरा हो गया। पहले ही से इशारा बंधा हुआ था। जोशी, इस नालायक को यह क्या सूझी कि जब हम लोग पानी में उतर चुके हैं तब सीटी बजाई, पहले ही बचाता तो हम लोग क्यों भीगते। ये तीनों अय्यार लौट कर किनारे आए। पहनने के वास्ते अपना कपड़ा खोजते हैं तो मिलते ही नहीं। देवी सिंह, जोशी जी पालांगी, लीजिए कपड़े भी गायब हो गए। हाय, इस वक्त अगर इन लोगों में से किसी को पाऊँ तो कच्चा ही चबा जाऊँ।
तेज सिंह, हम तो उन लोगों की तारीफ़ करेंगे, खूब अयारी की। देवी सिंह हाँ हाँ खूब तारीफ़ कीजिए, जिससे उन लोगों में से अगर कोई सुनता हो तो आप भी आप पर रहम करे और आगे ना सतावे। जोशी, अब क्या सताना बाकी रह गया, कपड़े तक तो उतरवा लिए। तेज सिंह, चलिए अब लश्कर में चलें, इस वक्त और कुछ करते बनना पड़ेगा। आधी रात जा चुकी होगी जब ये लोग अय्यारी के सताए बदन से नंग धड़ंग कांपते कलपते लश्कर की तरफ़ रवाना हुए। तो उपन्यास का अगला भाग सुनने के लिए पेज को फॉलो करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तब तक के लिए सबको नमस्ते, सबको प्रणाम।